हेलो दोस्तों, shinja coin के बारे में बात करने वाले हैं। फाइनली shinja जो एक महीने से कर रहा था वो अब सामने आ चुका है। आज रात साढ़े नौ बजे इनका जो बीएससी लॉन्च था, जिस पर ये लगभग पिछले एक डेढ़ महीने से काम कर रहे हैं, उसका लॉन्चिंग डेट आ चुका है। आज रात इंडियन टाइम के अकॉर्डिंग अगर बात करें तो साढ़े नौ बजे रात को वो लॉन्च होने वाला है। अब दोस्तों ये इसमें गेम चेंजर और यू टर्न रहने वाला है, क्योंकि पिछले अगर चार महीने की बात की जाए तो shinja coin के लिए काफ़ी ज़्यादा बुरे रहे हैं, क्योंकि आज से दो महीने पहले तक इसमें दो हाईलाइटेड प्रॉब्लम्स चल रही थी। एक थी, थी जिसमें टोकन मिस हो रहे थे लोगों के, ऑटोमेटिक अपने वॉलेट से, एक्सचेंज से, बिटमार्ट की अगर बात की जाए तो वहाँ से भी काफ़ी लोगों को लॉस हुआ था, लेकिन वापस से वो रिकवर हो गए और आ चुके हैं उनके वॉलेट में। इसके अलावा एक प्राइस चेंजिंग की सबसे बड़ी प्रॉब्लम इसमें थी, उस और वही जो प्रॉब्लम थी उसी वजह से इसकी जो कम्युनिटी थी उसका ट्रस्ट कहीं ना कहीं Shibnobi से हटता हुआ जा रहा था। shinja coin कहीं ना कहीं थोड़ा सा फीका पड़ गया था। एक टाइम हुआ करता था चार महीने तीन महीने पहले की अगर बात की जाए तो shinja ने अपना एक ट्रेंड बनाया था, लेकिन पिछले चार महीनों से बिल्कुल डाउन में चला गया shinja. इसकी प्राइस की अगर बात करें तो काफ़ी ज़्यादा डाउन में है। इसके अलावा जो इसका ट्रेंड है वो बिल्कुल ख़त्म सा हो गया। लेकिन अभी जो पिछले एक डेढ़ महीनों से जिस पर ये कंटिन्यूसली काम कर रहे थे, जिसकी मार्केटिंग कर रहे थे, इनके अनदर टोकन जो कि बीएससी स्कैन पर आने वाला है, बाइनेंस स्मार्ट चेन पर आने वाला है, उसका लॉन्चिंग डेट आ चुका है। अगर अभी प्राइस की बात की जाए तो काफ़ी ज़्यादा डाउन है, क्योंकि दोस्तों मार्केट भी बहुत ज़्यादा क्रैश हुआ है। क्योंकि मैंने कल वाली वीडियो में भी आपको बताया था, जहाँ पर मैंने लवली न्यू के रिगार्डिंग आपको अपडेट्स दी थी और साथ ही साथ आपको बोला था कि प्राइस प्रिडिक्शन कह रहा है अकॉर्डिंग टू चार्ट अगर bitcoin की बात की जाए तो 25 तक ये जाने वाला था, लेकिन ये उससे भी डाउन आ चुका है। जैसा कि अगर आप देखोगे अभी तो 23 की सीरीज में भी आ सकता है दोस्तों, और अभी ये 20 की सीरीज की ओर बढ़ रहा है, यानी कि ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर के आसपास ये ट्रेड कर सकता है। शाम तक ये हो सकता है कि शाम तक ये वहाँ तक चला जाए। इथेरियम में दोस्तों काफ़ी भारी गिरावट देखने को मिली है। इवन ये कह सकते हैं कि सबसे ज़्यादा अगर गिरावट किसी में आई है तो वो है इथेरियम। और साथ ही साथ दोस्तों जो ट्रेडिंग करते हैं अल्ट कॉइन में, जो हमेशा से मौका ढूंढते रहते हैं कि कब जाके वो एंट्री ले, तो दोस्तों एंट्री पॉइंट तो मैं आपको क्लियरली नहीं बता सकता, क्योंकि शाम तक और मामला चेंज हो जाएगा, क्योंकि और भी ज़्यादा ये डाउन जा सकता है पूरा का पूरा मार्केट। लेकिन आपको एवरेज करके राउंड ऑफ करके इनको बाय करते रहना है, स्पेशली जिलिका, कार्डिनो या फिर एक्सआरपी की अगर बात की जाए तो। और साथ ही साथ दोस्तों इथेरियम में भी आपको एंट्री लेनी चाहिए टाइम टू टाइम। हालांकि आपका सपोज आपके पास अगर एक हज़ार रुपये भी पड़े हैं तो आपको अभी तीन सौ चार सौ रुपये के खरीदने चाहिए और वेट करना चाहिए शाम तक का। अगर ये और भी डाउन जाता है तो फिर से आप तीन चार सौ से एंट्री ले सकते हो, तो वो आपका एवरेज हो जाएगा, क्योंकि रैली फॉर श्योर मार्केट के अंदर आने वाली है। इंप्लीमेंटेशन काफ़ी गजब के हो रहे हैं। यूएसए का स्टॉक मार्केट काफ़ी ज़्यादा क्रेज हुआ है, जो cryptocurrency मार्केट है ग्लोबल, उससे भी ज़्यादा क्रेज देखा जाए तो यूएसए का जो स्टॉक मार्केट है वो क्रेज हुआ है। अगर आप ट्रेडिंग वगैरह करते हैं स्टॉक मार्केट में तो आपको पता होगा ये चीज़, और उसी की वजह से वहाँ से जो बैड रूमर्स निकल रहे हैं उसी की वजह से दोस्तों crypto मार्केट भी इतना ज़्यादा डाउन हुआ है। लेकिन दोस्तों पॉजिटिव बात यह है कि जो बड़े-बड़े एक्सचेंजेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा मार्केटिंग कैंपेन चला रहे हैं, जैसा कि बीएनबी चला रहा है। और दोस्तों यूएसए का जो सबसे बड़ा स्टैंडिंग जो स्टॉक ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है वो अपना अलग से एक ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म बनाने वाला है crypto के लिए, यानी कि crypto का जो एक्सेप्टेंस है वो ओवरऑल बढ़ रहा है। हालांकि प्राइस काफ़ी ज़्यादा डाउन है, लोग पैनिक भी कर रहे हैं। अगर इंडिया की बात की जाए तो भैया काफ़ी ज़्यादा पैनिक सेलिंग हो रही है। मुझे भी कमेंट मिल रहे हैं कि सर मुझे इतना लॉस हो गया और मैंने यहाँ पे सेल किया। अब सेल क्यों किया ये मुझे समझ में नहीं आया, क्योंकि इतना ज़्यादा डाउन में जा रहा है। ऑलरेडी आपको वो बताया चुके हैं किसी मतलब पुरानी वीडियो में भी कि क्रैश इसमें आ सकता है, क्योंकि bitcoin का क्रैश लगातार जब तीन क्रैश आ गए थे बैक टू बैक, तो उसके बाद में हर कोई बोल रहा था चौथा क्रैश जब भी आएगा तो ये ट्वेंटी थाउजेंड की सीरीज में भी आने वाला है। तो आपको उस चीज़ के लिए ऑलरेडी तैयार रहना चाहिए था। सीधा सीधा आप shinja coin की न्यूज़ की ओर बढ़ते हैं। पहली बात, इन्होंने अपना लोगो चेंज कर लिया है, यानी कि जो पहले Shibnobi जो वॉरियर दिखाते थे यहाँ पर जो निंजा होता था, अभी इन्होंने उसका स्लोगन ये जो सिंबल है वो चेंज कर दिया है और नए स्लोगन के साथ अब ये मार्केट में आ चुके हैं दोस्तों। जैसा कि अब सबसे बड़ी जो बात है दोस्तों कि ट्रस्ट फैक्टर की अगर बात की जाए तो shinja पर इसकी जो कम्युनिटी उसका ट्रस्ट फैक्टर पिछले चार महीनों से बिल्कुल खत्म हो चुका है, क्योंकि इनके कमिटमेंट पूरे नहीं हो पाए, प्राइस लगातार डाउन जा रहा है। लेकिन अभी इन्होंने पूरा स्टेटमेंट चेंज कर दिया यहाँ पर, जैसा कि our focus is innovation, transparency, trust in the crypto world, join the community. तो मतलब इन्होंने अभी अपना जैसा कि ये ये shinja जो ये सिंबल है ये भी चेंज किया है। तो यहाँ पर ये दोस्तों एक टूल होता है जो निंजा का टूल होता है, ये इन्होंने रख, रखा है यहाँ पर। अब सबसे बड़ा दिन इसलिए मैं बोल रहा हूँ दोस्तों क्योंकि इन्होंने जैसा कि ये अनाउंस किया था कि जो बीएससी लॉन्च था इनका, ये देखिए दोस्तों यहाँ पर, जो कि आज होने वाला है, जैसा कि Monday June thirteen twelve P M E S T. अब दोस्तों इंडियन टाइम के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो साढ़े नौ बजे ये लॉन्च होने वाला है। अब दोस्तों इन्होंने एक ब्रिज भी बनाया है, बीएससी ब्रिज, जिस पर दोस्तों तीन चेन सपोर्ट करने वाली है, यानी कि बाइनेंस स्मार्ट चेन और इथेरियम ब्लॉकचेन और साथ ही साथ मेटिस। तो ये तीनों ब्लॉकचेन उस पर काम करने वाली है दोस्तों। और साथ ही साथ एक चीज़ और भी है, पिछले डेढ़ महीने से अगर ये इसी चीज़ पर काम कर रहे हैं तो दोस्तों कुछ ना कुछ तो बड़ा इसमें होने वाला है डेफिनेटली। और ये एक चीज़ ये भी कहना गलत नहीं होगा कि पिछले एक महीनों से ना तो इन्होंने लिस्टिंग्स के रिगार्डिंग कोई बात की अपने एमएसएसएन के अंदर और ना ही ना ही तो बर्निंग के रिगार्डिंग बात की। अब जैसे ये लॉन्च कंप्लीट हो जाएगा तो इसके बाद में दोस्तों दो ही चीज़ें बाकी रहती हैं, एक तो इनके फर्दर इंप्लीमेंट जिनमें शामिल होने वाला है बर्निंग और लिस्टिंग, और एक चीज़ है जो इनकी खुद की ब्लॉकचेन आने वाली है, जैसा कि इनका रोड मैप भी कहता है दोस्तों। और दोस्तों अगर आप देखोगे, जैसा कि ये रिसेंटली एक ट्वीट में आपको दिखा दूं यहाँ पर, तो इन्होंने सारा कुछ लिखा हुआ है यहाँ पर, जैसा कि पोस्ट किया था चेंज इज कमिंग, यानी कि चेंज अब आने वाला है और जो कि आ चुका है ऑलरेडी, आज से आपको नजर आने वाला है। इसकी प्राइस में भी दोस्तों अच्छा खासा उछाल देखने को मिल सकते हैं। अब दोस्तों उन लोगों का क्या जो मुझे कमेंट करके बोल रहे हैं कि हमें यहाँ से वन थाउजेंड एक्स चाहिए था। अब दोस्तों लोगों को इसलिए लगता है यहाँ पर कि ये एक, एक हज़ार गुना भी प्रॉफिट दे सकते हैं, क्योंकि दुनिया का सबसे सस्ता कॉइन इसको बोला जाता है, काफ़ी ज़्यादा जीरोज़ हैं और काफ़ी ज़्यादा इसकी सप्लाई भी है। लेकिन अगर आपको उस तरह का प्रॉफिट चाहिए तो मुझे नहीं लगता कि वो सिर्फ इसी वजह से आ जाएगा कि इन्होंने बाइनेंस स्मार्ट चेन पर अपना टोकन रिलीज़ किया है, उस वजह से नहीं आने वाला है दोस्तों। वो आखिरकार ओवरऑल बर्निंग और लिस्टिंग ही एकमात्र ऐसा सोल्यूशन है जो काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट देने की कैपेबिलिटी जिसमें बढ़ा सकते हैं। लेकिन फाइनल टर्म्स में ये कहना चाहता हूँ दोस्तों कि अगर आप एक दो तीन साल के लिए इसको होल्ड करके रख सकते हो तो ये दोस्तों hundred x one thousand x भी जा सकता है, क्योंकि जो रिसेंटली इनका एम एस सेशन हुआ था जो कि ट्विटर पर हुआ था स्पेसेस, तो वहाँ पर दोस्तों साफ साफ ये चीज़ क्लियर हुई है कि इनकी सप्लाई को ये काफ़ी ज़्यादा उस पर फोकस कर रहे हैं, तो आगे जाके इसमें burning events back to back आने वाली है। तो फिलहाल यही था shinja coin के लिए। अगर आपने इसको होल्ड करके रखा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि लेटेस्ट से छोटी से छोटी अपडेट आपको तुरंत मिल जाएगी। फिलहाल के लिए था, बाय बाय, thank you.